नमस्कार and welcome you all to studyiq। मैं हूं prashant dhawan. सो अब ये बात कंफर्म हो चुकी है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ये तीसरी बार बनेंगे India के प्राइम मिनिस्टर। और अगर यहाँ पे आप पूछ रहे हैं वेट, मैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी क्यों बोल रहा हूँ जब रिसेंटली ही इन्होंने प्रेसिडेंट ऑफ India को अपना जो रेजिग्नेशन है ये सौंप दिया है। वेल, अभी भी एज ऑफ now जब तक इनका शपथ ग्रहण समारोह नहीं हो जाता 8 जून 2024 को, तब तक के लिए ये केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर रहेंगे। तो technically he is still the prime minister of India. और सिंस थर्ड टर्म तक पहुंचना बहुत ही रेयर होता है। I mean globally आप देखोगे दुनिया में बहुत कम लीडर्स हैं जो दो टर्म्स भी कंप्लीट कर पाते हैं। थर्ड टर्म तक पहुंच पाना it is ridiculously rare. और इसलिए बेंजामिन Netanyahu ने यहाँ पर यह कहा है, I extend my warmest congratulations to Prime Minister Narendra Modi on being re-elected for the third consecutive term. May the friendship between India and Israel continue to surge forward to new heights. बधाई हो। Now, मुझे उम्मीद थी नहीं ये बधाई हो लिखेंगे, बट क्लियरली Israel बहुत खुश है कि मोदी जी वापस आ रहे हैं पावर में। और इसका एक रीजन भी है। साल 2017 में प्राइम मिनिस्टर मोदी बने थे the first ever Indian prime minister जो Israel गए थे। जी हाँ, उससे पहले एक भी इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने Israel को विजिट तक नहीं किया था। एक्चुअली एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि 1992 तक India और Israel के कोई फॉर्मल रिलेशंस भी नहीं थे। और उस वक्त मुझे याद है कि जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ Israel है उन्होंने ये ट्वीट करी थी, this is a historic first visit by an Indian prime minister to Israel in 70 years. It attest the fact that our relations with India became closer. और उसके बाद से हमने ये देखा है India Israel ने काफ़ी तरक्की करी है रिलेशंस में। I2U2 group भी बनाया गया है जिसके अंदर आपको पता होगा India, Israel, UAE, USA मिलके काम करते हैं ट्रेड को इंक्रीज करने में। जो आईमैक कॉरिडोर है उसका भी Israel एक सेंट्रल पार्ट बन चुका है। हालांकि अभी प्रॉब्लम यह है कि अभी जो Israel हमास की वॉर चल रही है, उसके अलावा हिजबुल्लाह के साथ अब नई टेंशन Israel की स्टार्ट हो गई है। इस सब के बीच लगता नहीं है कि आईमैक कॉरिडोर बहुत ही जल्द ऑपरेशनल बन पाएगा। बट स्टिल नरेंद्र मोदी जी ने जो Israel के साथ India के रिलेशंस को इंप्रूव करने में जो इनिशिएटिव लिया था, it is very special. और Israel ये बात भूला नहीं है। अब यहाँ पे ऑब्वियसली आपका एक सवाल आ सकता है कि Israel का एक बहुत ही बड़ा जियोपॉलिटिकल एनिमी कंट्री कौन सा है? ऑब्वियसली ईरान। और ईरान में India इन्वेस्टमेंट्स कर रहा है, India चाबहार पोर्ट डेवलप कर रहा है। एक्चुअली अब India चाबहार पोर्ट को ओन करता है। हम लोग नॉर्थ साउथ जो कॉरिडोर है वो बनाना चाहते हैं ईरान के थ्रू। तो Israel ये सब कैसे डाइजेस्ट करता है, मैं आपको बताता हूँ। 2016 में जब Israel के उस वक्त के प्रेसिडेंट रिवलिन ये भारत में आए थे, PMModi से मिले। PMModi ने इनको ये कहा था कि भारत कभी भी एक ऐसा स्टेप नहीं उठाएगा जिससे Israel की सिक्योरिटी को खतरा है। और ये बात Israel के प्रेसिडेंट ने बाकी जो इजरायली मीडिया है उनको बताई थी, क्योंकि ऑब्वियसली Israel के मीडिया में भी सवाल आता है कि India देखिए ईरान के इतना करीब है, India ईरान में इन्वेस्ट करता है, डोनाल्ड ट्रंप के ईरान ऑयल बैन से पहले India ईरान से ऑयल भी परचेज करता था, तो India पे कैसे हम ट्रस्ट कर सकते हैं? तो ये बात इन्होंने कही थी, India won't let anyone threaten Israel's right to exist. और जियोपॉलिटिक्स में काफ़ी बार इसी को कहते हैं बैलेंसिंग करना, नहीं तो कौन सा देश आप मुझे बता दीजिए ईरान के साथ इतने ज़्यादा डीप रिलेशंस बिल्ड करने के साथ साथ ये भी कहे कि Israel is our very important friend. और India Israel का ट्रेड आप अगर देखो तो पिछले 5 सालों में डबल हो चुका है। दोनों देश अब आज के समय बात कर रहे हैं एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में, जिससे दोनों कंट्रीज का ट्रेड जो अभी 11 बिलियन डॉलर्स के आसपास है, ये फ्यूचर में 20 या फिर 25 बिलियन डॉलर्स भी पहुंच पाए। और ऑब्वियसली एक ऐसे टाइम में जब दुनिया भर के बहुत से देश Israel को और ज़्यादा आइसोलेट कर रहे हैं, इजरायली पासपोर्ट्स को बैन कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने रिसेंटली ही वीडियो बनाई थी कि मालदीव्स अब कह रहा है कि इजरायली पासपोर्ट होल्डर्स को ये बैन कर देंगे अपने कंट्री से। उसके अलावा मलेशिया समेत कई कंट्रीज हैं जो बहुत ज़्यादा हॉस्टाइल हो चुके हैं टुवर्ड्स Israel. Israel को फ्रेंड्स चाहिए, बट क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि अब Elections के बाद जो India की नई फॉरेन पॉलिसी होगी, क्या उसमें Israel को India एज ए फ्रेंड दिखेगा? क्योंकि इससे पहले अगर हम देखें 2014-2019 Elections के बाद bjp के पास क्लियर मेजॉरिटी थी। इस पर्टिकुलर केस में 2024 के इलेक्शन के बाद bjp के पास क्लियर मेजॉरिटी नहीं है। तो पहली बात तो अभी के लिए फॉर the time being हमें पता भी नहीं है कि भारत का अगला विदेश मंत्री कौन होगा। क्या जयशंकर साहब ही कंटिन्यू करेंगे या फिर जो कोलिशन गवर्नमेंट है उसके साथ कुछ चेंजेस आएंगे? We are yet to see that. साथ ही साथ हमको ये भी देखना होगा कि India ने जिस तरीके से इन the past Israel के बहुत सारे इश्यूज को लेकर बहुत ज़्यादा कड़ी निंदा नहीं करी, क्या अब भी हम वही स्टेटस मेंटेन कर पाएंगे या फिर अब जो कोलिशन गवर्नमेंट में बाकी पार्टीज हैं, TDS, JDU या फिर जो भी पॉलिटिकल पार्टीज आएंगी, वो एक बार को सरकार को कह सकती है कि देखिए खुल के बोलिए जो Israel रफा में कर रहा है, जो Israel गाजा में कर रहा है, ये गलत है। अभी के लिए आप अगर देखो तो India ने रफा इंसिडेंट को ये कहा है कि देखिए बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रेकिंग है, बट जिस तरीके से यूरोपियन यूनियन में बात हो रही है Israel पे सैंक्शन लगाने की, जी हाँ, जो यूरोपियन यूनियन के बहुत सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं उन्होंने ये कहा है कि Israel ने since International Court of Justice की जजमेंट को इग्नोर कर दिया और रफा पे बॉम्बिंग करी दी। बाय the way रफा क्या है, रफा बॉम्बिंग क्या थी, ऑल आइज ऑन रफा, इन सब टॉपिक्स के बारे में मैं studyiq पे वीडियोस बना चुका हूं। तो जिस तरीके से यूरोपियन यूनियन सैंक्शंस की बात कर रहा है अगेंस्ट Israel, कई यूरोपियन कंट्रीज हैं, फॉर एग्जांपल Israel के विदेश मंत्री ने कहा है कि बिल्कुल हम लोग सैंक्शंस की बात कर रहे हैं अगेंस्ट Israel. इस टाइप का जो एक हार्ड स्टांस है क्या Israel को देखने को मिलेगा फ्रॉम India? क्योंकि अगेन कोलिशन गवर्नमेंट से जो डायनामिक्स है ये कंप्लीटली चेंज हो जाते हैं। और आपको याद होगा 2023 में जब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वोट हो रहा था यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में Israel हमास वॉर के ऊपर, उस टाइम India ने एब्सटेन कर दिया था, India ने Israel के अगेंस्ट वोट नहीं किया था। और आपको याद होगा बहुत सारी जो ऑपोजिशन पार्टीज हैं इन्होंने India की जो ये विदेश नीति है इसकी आलोचना करी थी। ये कहा था कि India को Israel के अगेंस्ट वोट करना चाहिए था और Israel की निंदा भी करनी चाहिए थी क्योंकि जो Israel गाजा में कर रहा है वो गलत है।
Now ये 2023 में उस वक्त की गवर्नमेंट पॉलिसी थी, विदेश नीति थी। क्या ये मेंटेन रहेगी या नहीं रहेगी, this will be very interesting to see। और Netanyahu यही उम्मीद करेंगे कि जिस तरीके से India एक बहुत ज़्यादा फ्रेंडली कंट्री बन गया था इनके लिए आफ्टर 2014, सेम कहानी 2024 के बाद ही चलेगी, इसमें ज़्यादा चेंज नहीं आएगा। Now whether this will be real or not देखना होगा। भारत के विदेश मंत्री कौन बनते हैं, भारत की जो नई विदेश नीति है इसमें क्या चेंजेस आएंगे, it will be very interesting to see। तो इस टॉपिक से रिलेटेड फ्यूचर में अगर अपडेट्स आती हैं तो मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो ले आऊंगा। फाइनली यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन। हाल ही में ये जो नाम है हाला थॉमस डॉटर, ये काफ़ी ज़्यादा news में है, एक काफ़ी फेमस बिजनेस वुमेन है, CEO है, ये बन गई हैं प्रेसिडेंट एक काफ़ी फेमस कंट्री की। और बहुत सारे आर्टिकल्स भी पब्लिश हुए हैं इनके ऊपर कि businessman Hala is now the president of this country। आपको बताना है कि किस कंट्री की प्रेसिडेंट ये रिसेंटली बनी है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, आइसलैंड, स्पेन, इटली या फिर ग्रीस। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट मैसेज, अगर आप UPSC एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपके पास टाइम है, 1-2 साल का, आप कॉलेज स्टूडेंट हैं, आप रुक के आराम से प्रिपेयर करना चाहते हैं UPSC एग्जाम के लिए, तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। अगर आप मोबाइल फोन पे हैं तो आप studyiq की जो ऐप है ये भी कर सकते हैं डाउनलोड, और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे studyiq के वेरियस कोर्सेज। studyiq के प्लेटफॉर्म में स्टॉक मार्केट से लेकर UPSC, SSC, UPSC optional various courses available हैं, स्टेट PCS courses भी अवेलेबल हैं, यहाँ पे आप देख पाएंगे। और जो हमारा फ्लैगशिप कोर्स है UPSC P2I course, P2I इसलिए इसको कहा जाता है क्योंकि प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक ये कोर्स आपकी हेल्प करेगा। इसे आप परचेज कर सकते हैं यहाँ पर कोड PD10 लगाकर। नाउ यहाँ पे आपको और भी बहुत सारे कोर्स दिख रहे होंगे, सिविल और वेरियस और कोर्स हैं। Now in course को आप अगर यूज करते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा। अगर आप यूज करते हैं कोड PD10 तो आपको मिलेगा यहाँ पर maximum discount possible. So use the code PD10 and save money. By the way, इस कोर्स में आपको 30 महीने की वैलिडिटी मिलती है, तो मतलब कि पर मंथ आप 1000 रुपए से भी कम पे कर रहे होंगे for your UPSC preparation. So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always, may the gods watch over you.